हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टू माई चैनल, आज मैं आया हूँ कांदी नगर के वसंत 3024 में, जो की संस्कुरूती कुंजी नाम की जगा पर होता है, तो चलिए आज आपको मैं पूरा वसंत 3024 अंदर से दिखाता हूँ कि इसके अंदर क्या क्या होता है, इसके लिए छोट संस्कुरत गाओं की स्टाइल में एक केट बनाया हूँ है, संस्कुरूती कुंज का, यहां पे सामने सरस्वती माता की मूर्ती है, और इस तरह से डोलनागाडों से आपका स्वागत होगा, और बहुत ही अच्छी लाइटिंग की हुई है, जहां पे आप बहुत अच्छे और वीडियोस बना सकते हैं, वसंत उत्सव वसंत पंचमी के दिन से शुरू होता है, तो गांधी नगर में यह शुरू हो चुका है, और लगबग 13 या 14 तारिक से यह स्टार्ट हुआ है, तो लगबग 23 तारिक को यह खतम होगा, 23 फेबरुआरी तक चलने वाला यह वसंत वसंत उत्सव की टाइमिंग शाम को साथ बजे से लेके रात को 10-10.30 बजे तक की होती है, तो आप इसी दरम्यान यहाँ पे टिकेट लेके एंटर कर सकते हैं, वसंत उत्सव क्या है अगर आप लोगों को यह नहीं पता है, तो मैं आपको बता देता हूँ कि गांधी नगर में संस्कृति कुझ नाम की एक जगा है, जहां पे यह हर साल यह वसंत उत्सव फेबरुआरी के महिने में होता है, तो जनरली इसमें भारत के सभी राज्यों का जो संस्कृति होती है, उसका आप एक जलग देख सकते हो, भारत के अलग-अलग राज्यों से लोग यहाँ प जैसे की हैंडिक्राफ्ट्स है, फिर कपड़े हैं, बच्चों के खिलोने हैं, ऐसी बहुत सारी एंटिक चीज़े जो भारत के अलग-अलग राज्यों से यहाँ पे यह स्टॉल्स लगते हैं, तो वो सब चीज़े आप यहाँ पे खरीच सकते हैं, बेसिकली वही वसंत उत समयाद साम को साथ बचे से एंटर कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पे जो कल्चरल प्रोग्राम्स होते हैं, वो रात को आठ बचे से शुरू होते हैं, तो पहले ही दिन हमारे गुजरात के फेमस बजन गायक जो है श्री हैमन चौहान जी उन्होंने परफॉर्म किया था, जो कि बहुत ही बढ़िया उन्होंने लोगों की शाम रंगिन करती थी अपने सूरीली आवास से, तो इसी तरह से हर रोज यहाँ पे गरबा का प्रोग्राम होता है, या फिर दूसरे किसी स्टेट का, जैसे की केरला का हो गया, करनाटक का हो गया, तमिल नाडू का हो गया, तो देखना अगर आप लोगों को पसंद है, तो आप ज़रूर संस्क्रूति कुझ में आ सकते हैं, उसके अलावा यह सारे शॉप्स में आप शॉपिंग भी कर सकते हैं, आपको बहुत सारी अच्छी अच्छी हैंडी क्राफ्ट आइटम्स यहाँ पे मिल जाएंगी, में बात यह ही है कि यह जो पूरा संस्क्रूति कुझ है बहुत ही अच्छे तरीके सजाया हुआ है, बहुत ही बेहतर ही लाइटिंग की गई है, आपको यहाँ पे अगर आप आओगे शाम के टाइम पे तो आपको बहुत ही ज्यादा मजाएगा, संस्क्रूति कुझ में एक बात का दियान रखिएगा, कि अगर आपको चलने में तकलिफ है, तो आपको यहाँ पे प्रॉब्लेम हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे चलना बहुत ज्यादा पड़ेगा आपको, और उसकी अलावा आपको अगर डस्ट अलरजी है, तो मास्क लगा कर आईएगा, क्योंकि यहाँ प यहाँ पर लेके चलता हूँ, वह भी दिखाऊंगा कि आज कौन सा वहाँ पर कल्चरल प्रोग्राम चल रहा है, कल्चरल प्रोग्राम जहां पर होता है, वहाँ पर बहुत ही बढ़िया यह स्टेज बनाया हुआ है, और उसके आगे और पीछे दोनों साइड पर थीएटर क जैसा सीटिंग किया हुआ है, तो वहाँ बहुत सारे लोग इखटा होके प्रोग्राम को इंजय कर सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं, कितनी भारी मात्रा में लोग यहाँ पर आए हुए हैं, और यह आपने खुजरात का जो गर्बा है, वो यहाँ पर पेश हो रहा है, मिम्मे करोव एपने अरह भारी मात्रा में लिगन मुड प खंधने खब गदयाए हैं, पिक अिए वहाँ पर आए हैं, जैसे किएश हैं, तो वहाँ वहाँ पर देख लोग crochet, वहाँ पुड़का रहネा हुट हैं, वहाँ हैं, वहाँ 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 यह वहाँ जग अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता दू कि संस्कुरूति कुंज गांदी नगर में किस जगाव है संस्कुरूति कुंज आप अब आप जब इन्फो सिटी साइड पे चाजीरो साइड भी आओगे तो वहां से सीधे चले जाओगे तो वहां पे आगे इंद्रोडा पार्क और सरीता उद्ध्यान है तो सरीता उद्ध्यान के पास में ही ये संस्कुरूति कुंज है और इसका पार्किंग भी सरीता उ मिल जाएंगे जैसे कि अलग-अलग राज्यों के हेंडी क्राफ्ट हो गए फिर बरतन के स्टॉल्स हो गए कपड़ों के स्टॉल्स हो गए फिर तलवार और कटार के अगर आप शौकिन है तो उसका भी स्टॉल आपको यहां पर मिल जाएंगा उसके अलावा सिटिंग मिलता है मिट्टी के जो होम डेकोर आइटम्स होते हैं या फिर मिट्टी का घड़ा या फिर मिट्टी की जो पानी की बोतल होती है वह सब आपको यहां पर बहुत बढ़िया मिल जाएगा उसके अलावा यह इमिटेशन ज्वैलरी और साडियों के भी बहुत अच्छे-च् बनाया हुआ है जहां भी आपको हर तरीके का खाने का सामन्त मिल जाएगा यहां फे एक बहुत ही पुरानी हवेली भी है जो बहुत ही अच्छे से सजाई हुई होती है संस्कृति कुंज के दौरान तो वह भी आप देखने के लिए आ सकते हो पीछे की और जो कल्चरल प्र और बैठके एंजोई कर सकते हो तो दोस्तो यह था वसंत 1924 गांधी नगर संस्कृति कुंज से देईस फेबरुआरी 2024 तक यह चलने वाला है तो आप भी यहां पे जरूर आईएगा I hope आपको आज का मेरा यह वीडियो देखने में अच्छा लगा होगा अगर वीडियो सब्स्राइब करना मत पूलिएगा मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर एंड थेंक्स फर वाचिंग